और आपने कौन से आध्यात्मिक पाखंडों को उजागर किया इस पुस्तक में?
नहीं देखिए, मेनली तो देखिए सबसे बड़ा तो लोग जो है ना ध्यान करते हैं, और ये अहंकार बहुत बड़ा लोगों के साथ जुड़ा हुआ होता है। मैं लोग मिलते तो कहते हैं मैं रोज़ ध्यान करता हूँ, मैं वो ध्यान करता हूँ, मैं ध्यान करता हूँ, मैं ध्यानी हूँ, मैं आध्यात्मिक हूँ। तो मैं एक ही बात सारे लोगों को कहना चाहता हूँ कि अगर तुम्हारे जीवन में, अगर तुम कहते हो कि मैं यहाँ से दिल्ली से मैं जयपुर जा रहा हूँ, तो जयपुर सचमुच पहुँचे भी नहीं पहुँचे वो तो वो तो उसकी पहचान तो करो कि जयपुर के रास्ते पे हो कि भी नहीं, कि भ्रमी है। तो अधिकतर मैंने लोगों जो मुझे मिलते हैं ना, उसमें मैं क्या देखता हूँ, सबसे पहले तो अगर तुम सचमुच ध्यान के मार्ग पे जा रहे हो और तुम्हारा साक्षी भाव विकसित हो रहा है, तो तुम्हारे अंदर फिजिकली, मेंटली, स्पिरिचुअली ये चेंजेस आ रहे हैं क्या, ये अपने आप को जज करो, ये बहुत ज़रूरी है, वरना तुम भ्रम में रह जाओगे। तो पहला जो है वो है फिजिकल, भौतिक स्तर पर। फिर तुम पागलों की तरह खाने पे नहीं टूटोगे। तुम शरीर की भाषा को समझकर, जब तक तुम्हें भूख नहीं लगेगी ना, तुम कभी खाओगे नहीं। तुम्हें लोग कितना भी प्रेरित करें, खा ही लो ना, क्या फ़र्क पड़ गया, आ, मतलब तो भी आप नहीं खाओगे। आप कहते नहीं मेरा शरीर नहीं मांग रहा भाई। पानी भी उतना ही पियोगे जितना बॉडी मांग रहा है। आप ना कॉन्सेप्ट नहीं बनाओगे इसके लिए। आप ओवर ईटिंग तो कर ही नहीं पाओगे। क्यों? तुम खाते खाते इतने होश में हो कि तुम एक निवाला भी अब तुम्हारे लिए भारी पड़ रहा है, वो तुम्हें समझ में आने लगेगा, क्योंकि तुम्हें वो हमिंग साउंड जो होती है ना, जिससे हम तृप्त हो गए, वो तुम्हें सुनाई देगी, जो नॉर्मली लोग नहीं सुन पाते हैं, और वो भावना में मतलब वास्तव में बह के ज़्यादा खा जाते हैं। तो ओवर ईटिंग का रास्ता ख़त्म, ठीक है। और फिर तुम आ, अपने शरीर को मेंटेन करने के लिए फिर उसको एक्सरसाइज भी दोगे, उसको घुमाओगे फिरोगे, टाइम से उसको अच्छी तरह रेस्ट करके सुलाओगे भी। तो तुम्हारा सबसे पहला तो भौतिक स्तर पर तुम्हारे रेगुलर लाइफ में ये सब चेंजेस तो आएंगे ना। फिर तुम खाना भी सिंपल चॉइस करोगे। वैरायटी का मतलब है चंचलता। तुमने शादी में जाकर देखा होगा, जब बहुत सारे खाने दिखते हैं तो तुम्हारा दिमाग ख़राब होने लगता है, ये खाऊं कि वो खाऊं, ये खाऊं कि ये सब्जी लूँ कि वो सब्जी लूँ। लेकिन एक सब्जी घर में बनती है तो तुम तो फिर दिमाग भागता ही नहीं ना। तो वैरायटी मीन्स चंचलता और सिंपल आहार मीन्स फोकस्ड कॉन्सेंट्रेशन। तो आप अपने आप खाना सिंप्लीफाई करोगे और फिर ये भी चॉइस करोगे कि ज़्यादा उत्तेजक खाना ना खाऊं। फिर तुम उत्तेजक खाना कैसे खा लोगे भैया, ये बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले, लहसुन ने सब वाली चीज़ों से। तो धीरे धीरे तुम्हें ये सब परिवर्तन आने लगेगा। तुम लाइव चीज़ों को हेल्दी, ये हेल्दी है कि ये प्रोसेस्ड है कि रिफाइंड है, उससे अच्छा मैं होलसम चुनूँ, ये सब चुनाव होगा ना तुम्हारे साथ। तो मतलब पहले तो तुम भौतिक स्तर पर ये सारे परिवर्तन लेकर आओगे, और मानसिक स्तर पर क्या होगा, अब तुम दुनिया में जी रहे हो, लेकिन अब तुम्हें लगता है कि अब जैसे मैं ट्रैफिक की बात कर रहा था, अब तुम्हें वो पहले की तरह इरिटेशन नहीं आएगा। तुम्हें लगता है भाई अब शहर में जी रहे हैं तो उसके तो फ़ायदे नुकसान उठाने पड़ते हैं ना भाई, और परिवारों में जी रहे हो, रिश्तेदार नालायक अच्छे बुरे होते हैं, तो अब सारे दिन तुम किसी रिश्तेदार के, पत्नी है कि पति है कि बच्चे ही हैं, तुम उनको लेकर कब तक उनको नॉन एक्सेप्टेंस में जियोगे, ये ऐसा क्यों है, ये ऐसा क्यों है। तुम्हें अच्छी तरह समझ में आने लग जाएगा कि इस संसार में हर व्यक्ति बड़ा नियम से नालायक या लायक है, नियम से है, क्योंकि एक आदमी कितने जन्मों का बाय प्रोडक्ट है, है?
Yes,
इस जन्म के कई संस्कार उसके साथ जुड़े हैं, और समाज के ने, दुनिया के ने, माँ बाप के ने, तुम कैसे कह सकते हो कि ऐसा क्यों है भाई? तो हर तो यानी कि हर व्यक्ति अपनी जगह पे सही है, आप उसको गलत नहीं बोल सकते क्योंकि वो नियमानुसार है। एक आदमी सेक्स के पीछे भाग रहा है, पैसों के पीछे भाग रहा है, खाने के पीछे भाग रहा है, एक आदमी बड़ा अहंकारी पैदा हो गया, एक आदमी क्यों, उसको बचपन से मिला ही ऐसा वातावरण कि वो अहंकारी हो गया उसमें। तो हर चीज़ अब समय ही उसको चेंज करेगा ना, हम तो नहीं चेंज कर सकते भाई। तो इस तरह से क्या होता है, एक्सेप्टेंस में जीना। फिर तुम है ना ये क्या क्यों, ये तो तराजू लेके ना लोगों को तोलोगे नहीं, तुम
non judgement.
Non judgemental हो जाओगे। आपको लगता है भैया है तो है भाई, कांटा कांटा है तो है भाई, अब चुपता है तो कम वक्त बचने के रास्ते खोजो भाई, और फूल है तो उसके पास जाने के बहाने खोजो भाई। फिर आप ऐसे करोगे ना, और फिर आ, फिर आप अपना EGO नहीं मेंटेन कर पाओगे आप पहले की तरह, कि कोई तारीफ कर रहा है तो बड़े फूल रहे हो, कोई कोई आपके साथ इंसल्ट कर रहा है तो आप बड़े सिकुड़ रहे हो, ये सब खत्म होने लगेगा। क्यों? आपको मालूम है किसकी तारीफ, कौन सी इमेज, लोगों की दी हुई उधार की प्रतिमाएं कि शर्मा जी ऐसे ने वैसे ने वैसे, ये सब लोगों ने तुम्हें दी, तुमने स्किल बना दी अपनी, और वो स्किल लेके घूमते रहते हो कि मेरी ये इमेज, मेरी ये इमेज। तो तुम्हें समझ में आ जाएगा काय की इमेज। एक्चुअल में तो इमेज जो है वो कल कल्पना में है, वो इल्यूजन में होती है। एक्चुअल में अहंकार इल्यूजन है, पता है आपको? अगर आप नहीं नहीं वो एक अंत, वो Illusion है।
Actual अहंकार तो है ही नहीं, मतलब आप that's not real you.
देखिए आप जब छोटे होते हो तो आपको क्या मालूम है कौन हो क्या, आप नंगे भी घूम रहे होते हो, नाक बहरी होती है, कपड़े फटे होते हैं, कोई दिमाग में बोझ नहीं ना। फिर लोग तुमको देते हैं कि तू बड़ा सुंदर है, तू इंटेलिजेंट है, तू वैसा है, तू वैसा है। फिर तुम घर जाके एक मूर्ति बनाना शुरू कर देते हो, शर्मा जी बोले तो ऐसा, फिर वो इसके लेके घूमते रहते हो कि this is my image. तो मैं पूछूँ कहाँ है इमेज, तुम कहोगे मेरे मन में जी। अच्छा मन में कहाँ है भाई? कल्पना में, कोई रियल में तो है नहीं। तो अगर पैसे होंगे तो तुम्हें लोग सेठ जी सेठ जी करेंगे, पद होगा तो तुम्हें बॉस बॉस नेता नेता करेंगे, ज्ञान होगा तो लोग तुम्हें गुरुजी गुरुजी करेंगे। अगर तुमने मान लिया मैं गुरु, तुम्हारा दुख शुरू।
हम्म
यानी कि लोग तुम्हें देते हैं और तुम उसको ले लेते हो। तो ये चीज़ जब मैंने भी जानी कि यार यही तो दुख का कारण है कि लोग कमबख्त देते हैं उधार का और हम उसको लेके पहन लेते हैं, टांग देते हैं अपने अंदर, उसके कहा दी।
मरते मरते भी उसके साथ ही हैं।
तो मैंने कहा कि ये सब अहंकार झूठ है। तो वो जैसे ही समझा ना, जाग गया ना, तो झर गया, अहंकार निकालना नहीं पड़ता। क्योंकि हाँ, अगर कोई गुरु कहे ना कि अहंकार निकाल दो, तो समझना उसने तो निकाला नहीं पक्का।
क्यों क्यों मालूम है? क्योंकि वो कोई चीज़ थोड़ी जो निकाली जा सकती है भाई।
वो आइडेंटिफाई आप में कर रहा है, उसको दिख रहा है, तो उसके अंदर भी है ही।
हाँ, जब तो नहीं तो वो तो अंधेरा है भाई, वो रोशनी पैदा करने की बात करेगा ना। तो तुम तो रोशनी क्या पैदा करते? ध्यान। ध्यान करके साक्षी भाव को प्रबल करोगे और फिर धीरे धीरे दुख की जड़ें पहचानोगे तो तुम अपने आप आज नहीं तो कल निकालोगे, क्योंकि तुम कब तक रखोगे भाई। तो मैंने भी इसी साक्षी भाव से इन सब चीज़ों को पहचाना कि ये सब लोगों की दी हुई है, और कोई तारीफ़ करे तो मैं कोई फूलने वाला नहीं, कोई अपमान करे तो मैं कोई सिकुड़ने वाला भी नहीं, और मुझे लोग क्या कहेंगे कभी डर नहीं है। अभी मैं एक छोटा सा मज़ेदार चीज़ बता रहा हूँ, थोड़ा सा हंसी भी आ जाएगी कि मैं एक शादी में गया, वहाँ पे क्या हुआ, एक कुर्सी पर जाके बैठ गया, वाइट कुर्सी थी, नहीं, नहीं काली थी, सॉरी पूरी काली काली थी, तो जाके बैठ गया। तो किसी ने खाना खा के वहाँ तेल गिरा दिया था, और मैं वाइट पैंट ही पहनता हूँ जनरली, मेरा पूरा पैंट पीछे से काला हो गया वो तेल से। अब मैं शादी में आया हुआ हूँ, अब मेरी पत्नी कह रही है अरे तुम्हारा तो पैंट इतना ख़राब हो गया, अब क्या कैसे क्या करोगे? तो मैंने कहा भुगतेगा पीछे वाला, मेरे को क्या, <laughs> मैं क्यों परेशान हूँ? तो बोले कि नहीं सब लोग देख रहे हैं। मैंने देखने दो, मजे लेने दो, मैं तो मैं तो मेरे काम से मजे खाना खा के निकल जाऊँगा। तो होता क्या है, why who is worried about you? अगर आपने देख भी लिया तो आके इतना ही बोलेगा सर देखिए आपका पेन खराब हो गया, आके बोलेगा ना, बोलने दो, मैं समझ गया हाँ खराब हो गया भाई क्या करूँ, हो गया हो गया बस, अब मैं क्यों परेशान हूँ, हाँ खराब हो गया खराब हो गया, मेरे को देख लेगा, मेरे बारे में क्या सोचेगा। ये सब तुम्हारे प्रॉब्लम जो तुम क्रिएट करते हो ना, ये सब चीज़ें मैंने ख़त्म कर दी। तो अब मेरे पास आ, क्या बोलते हैं, दुखी होने का कोई साधन नहीं है, इमेज जो बोलते हैं ना वो नहीं है मेरे पास में, इसीलिए मैं सहज भाव में रहता हूँ। अच्छा, और हर आदमी है ना संसार में दो इमेज में जीता, मालूम है, एक जो वास्तव में जो घर में होता है जो परिवार वाले जानते हैं, और एक बाहर आता है ना तो वो पर्सनालिटी का मुखौटा पहन के बाहर आता है कि लोग मुझे यूँ समझे।
बाहर वाले।
तो मेरे पास पर्सनालिटी नहीं है, ध्यान रखना। जैसे आज मैं अभी आपके सामने जिस तरह से बातें कर रहा हूँ ना, मैं exactly same tone same style में मेरे पत्नी से बात करता हूँ, मेरे बच्चे से, मैं भिखारी से, मेरे स्टाफ से, बड़े आदमी से, मैं यही एक ही मेरी पर्सनालिटी। क्यों? मेरे पास पर्सनालिटी है ही नहीं। तो कारण क्या है? क्योंकि मेरे पास तनाव किसको कहते हैं कि दो पर्सनालिटी को मेंटेन करना, एक झूठी जो है वो आर्टिफिशियल चुनरी पहन के बाहर आना, और वो आंधी आते उड़ने लगती तुम घबराने लगते हो कोई मुझे ओरिजिनल मेरे को देखना ले। तो मेरे पास ये दो पर्सनालिटी नहीं है।